अब चलें थिंकिंग स्किल्स यानी चिंतन कौशल की तरफ और आरंभ करते हैं इस बात पर चिंतन करने से कि क्यों हम पाँच हजार वर्षों में इस योग्य भी ना हो सके कि गेहूं पूरा हो सके कि मकान पूरे हो सके। अमेरिका की कुल उम्र 300 वर्ष है। 300 वर्ष में अमेरिका इस योग्य हो गया कि सारी दुनिया के पेट को भरे। जीवन प्रतिपल नया है, जीवन हर सांस में बदल रहा है, लेकिन हम और हमारा समाज विशेषकर भारत में ठहर सा गया है। हम पुराने से पुराने हो गए हैं। हम विकासमान विश्व के प्रवाह से अलग थलग हो गए हैं और हम बुरी तरह पिछड़ गए हैं। अब शिक्षा के क्षेत्र को ही लेते हैं। अल्बर्ट आइंस्टीन, जिन्हें संसार का सर्वश्रेष्ठ दिमाग जाना और माना गया है और जिनका जिक्र हम कई बार करेंगे, ने कहा है कि शिक्षा तथ्यों का सीखना नहीं है, बल्कि हमारे मन को सोचने और चिंतन करने का प्रशिक्षण है। अल्बर्ट आइंस्टीन आगे कहते हैं, क्या सोचना है शिक्षा की प्रक्रिया नहीं है, शिक्षा कैसे सोचना है का प्रक्रम है। इसकी तुलना हम घर घर में उपलब्ध साधारण बाल्टी से करते हैं तो शिक्षा बाल्टी को पानी से भरना नहीं है, यानी शिक्षा दिमाग को ज्ञान से भरना नहीं है। बाल्टी एक सीमित धारणा है, समझो 10 लीटर पानी की क्षमता, इसलिए इसमें अधिक से अधिक 10 लीटर पानी ही आ सकता है। मौजूदा शिक्षा भी लगभग एक तरह से यही है। हम अपने छात्रों की मानसिक क्षमता का औसतन अनुमान लगाकर उसे 100% घोषित कर देते हैं, यानी 10 लीटर की बाल्टी। अगर उसमें 9 लीटर पानी भरा तो 90%, साढ़े नौ लीटर मतलब पचानवे प्रतिशत, और 10 लीटर से ज्यादा पानी तो आ ही नहीं सकता। तात्पर्य यह है कि अनुमानित औसतन क्षमता से ज्यादा, जैसे कि 101% तो संभव ही नहीं है, क्योंकि 10 लीटर की बाल्टी में और जल आ ही नहीं सकता। अतिरिक्त पानी बाल्टी से बाहर बहने लगता है। तो शिक्षा बाल्टी को पानी से भरना नहीं है और इसके विपरीत शिक्षा अग्नि को प्रज्वलित करना है और इसमें बहुत गहराई है। आग सीमित नहीं है, आग में अनंत संभावनाएं हैं। विदित हो कि सिर्फ एक छोटी सी चिंगारी पूरे लकड़ी के जंगल को जला सकती है, उसमें इतनी अव्यक्त क्षमता है। अब विचारें कि थिंक सोच, थिंक डिफरेंट अलग सोच और रीथिंक फिर से सोचने, तीनों में क्या अंतर है?
सोचना महज सबकी तरह सोचना नहीं है। इंसानी प्रगति अलग ढंग की सोच या चिंतन से होती है। हमारे पसंदीदा उदाहरण एप्पल लें तो साधारण सोच केवल फल से संबंधित होगी, यानी सिर्फ एप्पल। एप्पल से जुड़ी अलग ढंग की सोच एप्पल के कई रूप जैसे सलाद, जूस, चटनी, अचार, साइडर, सिरका, कंप्यूटर कंपनी आदि से नाता जोड़ सकती है। रीथिंक या फिर से सोचना हमारे लिए जो अब तक अस्तित्व में है या नहीं भी है के अज्ञात द्वार खोल देती है। जैसे कि गुरुत्वाकर्षण का उदाहरण जो हम पहले ले चुके हैं, जिसने एक अद्भुत सिद्धांत को जन्म दिया और वो सोच मात्र एप्पल शब्द से ट्रिगर हो जाती है। अपने वर्तमान शिक्षण के संदर्भ में चिंतन करने के लिए हम एक छोटी सी केस स्टडी लेते हैं जिससे आप सभी परिचित होंगे। पांचवी कक्षा की वर्तमान सुलभ भारती मराठी पाठ्य पुस्तक है। यह पुस्तक पिछले 25 वर्षों में अपरिवर्तित बनी हुई है। हाँ, 10 साल पहले एक दूसरे रंग को जोड़ने के अतिरिक्त और कुछ नहीं बदला है। अब अगर इसके नौवें पृष्ठ पर ही गौर करें, नौ क्योंकि जैसे हम बाद में जानेंगे हमारी नौ प्राकृतिक बुद्धियां होती हैं। शाला शीर्षक भी उपयुक्त संदर्भ है। प्रस्तुत चित्र 25 साल पहले बनाए रेखा चित्र हैं और इनका आज की वास्तविकता के साथ कोई संबंध नहीं है। लगभग दो तिहाई पृष्ठ में आप देखेंगे एक शिक्षक, एक ब्लैक बोर्ड और छात्र, और इस चित्रांकन में सीखने लायक कुछ भी नहीं। लगभग 60% कागज बिल्कुल बेकार, क्योंकि दर्शाया चित्र यथार्थ होते हुए मामूली रेखा चित्र है, इसलिए बच्चों के लिए अतिरिक्त सीखने के लिए कुछ भी नहीं। आप शाला शीर्षक की उपेक्षा भी कर सकते हैं क्योंकि इसी पृष्ठ पर अन्य शब्द हैं, इमारत, झड़प, फनस, औषध और झाड़, जिनका शाला से कोई रिश्ता नाता ही नहीं, और इनका चित्रांकन भी इतनी लापरवाही से किया गया है। 25 साल पहले बनाए रेखा चित्र जो पूरी तरह उस समय की प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी या छापने की विधि से सीमित थे, और तो और ये रेखा चित्र स्केच शब्द के अर्थ का समर्थन करने में भी विफल है। उदाहरण के लिए फणस का चित्रण इतना घटिया है कि कुछ भी हो सकता है, शायद बिना शेव किया गया चेहरा। जिसने फणस को ना देखा हो, ना खाया हो, उसको भला क्या समझ आएगा। इसी तरह सिर्फ एक बोतल औषध का सार व्यक्त नहीं करता है, यह तो दूध की बोतल भी हो सकती है। ये चित्र केवल ब्लैक बोर्ड या स्लेट के उपयोग के वास्ते उपयुक्त थे, जिसको बीते एक युग हो चुका है।
आज का बच्चा रंग की दुनिया में पैदा हुआ है, उसके लिए इन तस्वीरों का वास्तविकता या हकीकत की दुनिया से कोई कनेक्शन नहीं है। इसलिए हमें अब इस पर फिर से सोच करनी है, यानी रीथिंकिंग। उदाहरण के लिए हम स्कूलों से संबंधित विभिन्न दृश्यों में वास्तविक जीवन ज़्यादा बेहतर प्रदर्शित कर सकते हैं। कई संभावनाएँ हैं, गाँव से शहर तक स्कूलों के विभिन्न प्रकार, स्कूल में विभिन्न गतिविधियाँ, अलग अलग संदर्भ, सामाजिक आर्थिक पहलू से स्कूल इत्यादि। इसी तरह अन्य शब्दों के लिए बजाय बोरिंग, नीरस, काले और सफ़ेद रेखा चित्र के हम वास्तविक जीवन चित्रित कर सकते हैं। रीथिंक या फिर से सोच का एक और पहलू, सामान्य समझ में शब्द झड़प का अर्थ अनबन या झगड़ा है। यहाँ झड़प एक खिड़की के शटर या किवाड़ के संदर्भ में इस्तेमाल किया गया है। अगर हम यह शब्दार्थ मान भी लें, फिर भी हम आधुनिक उपलब्ध शटर के विभिन्न प्रकार दिखाकर बच्चे के दिमाग को जागृत कर सकते हैं। जैसे इमारत के लिए हम एक बंगलो या एक बहुमंजिला स्काई स्क्रेपर या एक निर्माणाधीन मकान या फिर गेटवे ऑफ इंडिया अथवा ताजमहल से बच्चे को इमारतों के विभिन्न प्रकार दिखा सकते हैं। झाड़ के लिए बच्चे को उसकी दैनिक गतिविधियों के दौरान दिखाई देने वाले वास्तविक वृक्ष जैसे पीपल, नीम, नारियल, बरगद वगैरह से परिचित कराया जा सकता है। औषध के लिए गोलियाँ, कैप्सूल, इंजेक्शन, पट्टी पैक, बोतलें आदि जैसे फार्मास्यूटिकल्स के कुछ यथार्थ फोटो। असली फणस बच्चे सब्जी बाजार में या एक पेड़ पर ही देख सकते हैं, जो कटहल की एक वास्तविक तस्वीर काम कर देगी। इंटरनेट के माध्यम से कई संसाधनों की उपलब्धता के द्वार खुल जाने से इस तरह के चित्रों को आसानी से गूगल किया जा सकता है और एक बच्चे की कल्पना को प्रोत्साहित करने के लिए उन्हें इस्तेमाल करना सचमुच में बच्चों का खेलसा बन गया है। सीखने और सिखाने के तरीकों में पिछले कुछ सालों में बहुत बड़ा परिवर्तन आया है। इनमें स्वयं संगठित वातावरण यानी self organised learning environment S O L E SOLE तथा क्लाउड एजुकेशन मतलब मेघ शिक्षा प्रमुख विकास है। इधर आपका परिचय एक जापानी शब्द से कराते हैं जो उद्योग की दुनिया में बहुत मान्य है। शब्द है काइजन, जिसका अर्थ है निरंतर वृद्धिशील सुधार। हजारों मील की यात्रा एक कदम के साथ ही शुरू होती है। हमें सिर्फ पहला कदम उठाने की आवश्यकता है, पूरी सीढ़ी पर छलांग लगाने की जरूरत नहीं है। काइजन के मुताबिक एक प्रतिशत हर दिन सुधार तीन सौ पैंसठ दिन के लिए आप में सैंतीस गुना से ज्यादा सुधार लाएगा। इसे आर्थिक तौर पे समझ जाएँ और पैसे के आधार पर तुलना करते हैं।
अगर आज एक लाख रुपए का निवेश किया जाए और रोजाना संचित रकम पर एक प्रतिशत ब्याज मिलता जाए तो वर्ष के अंत में आपका एक लाख सैंतीस लाख रुपए हो जाएगा। Change is the only constant. बदलाव ही जीवन का नियम है। जीवन प्रतिपल न केवल नया है बल्कि अनजाना भी है। मन को इसका सामना करने में असुरक्षा प्रतीत होती है। इसलिए हजारों वर्षों से हमारे देश को नए का साक्षात्कार करने का साहस नहीं रहा। आक्रमणकारी आते रहे, इसे गुलाम बनाते रहे और हम अपने घरों के बंद कमरों में बैठे गीता और वेद पढ़ते रहे, यज्ञ हवन करते रहे। प्रश्न उठता है कि वर्तमान स्कूलों के अस्तित्व में आने से पहले हमें शिक्षित कैसे किया जाता था? आपको पता होगा कि हमारी शिक्षा प्रणाली गुरु शिष्य परंपरा और Gurukul पर आधारित थी। गुरु का स्थान प्राचीन काल से ही सर्वोपरि माना गया है। कबीर के शब्द, गुरु गोविंद दू खड़े काको लगे पाए, बलिहारी गुरु आपणो जिन गोविंद दियो बताए। अध्यात्म के क्षेत्र में आज भी गुरु पद शिरोमणि है, आदरणीय है, वंदनीय है। प्राचीन काल के Gurukul एवं वर्तमान के शिक्षण संस्थानों के परिवेश पर तुलनात्मक विचार करें एवं परखें तो काफी अंतर दिखाई देगा। आज के समय में शिक्षण संस्थान व्यावसायिक संस्थान बनकर रह गए हैं, जहां ज्ञान अर्थ के साथ जुड़कर अर्थहीन हो चला है। Gurukul आज के स्कूलों से काफी विपरीत थे। बच्चों के लिए गुरु एक बार ही चुना जाता था और फिर कई सालों तक बच्चे को गुरु को सौंप दिया जाता था। परिवार से दूर और तैयार होने पर ही बच्चा वापस समाज में आता था। बच्चे की होलिस्टिक डेवलपमेंट या समग्र विकास की जिम्मेदारी गुरु की होती थी। Gurukul में बच्चे दैनिक कार्य, ज्ञान और मस्ती के अनूठे मिश्रण के साथ प्रकृति के वातावरण में पनपते थे, बिना किसी पारिवारिक हस्तक्षेप के। माता-पिता और बच्चे के बीच कोई संपर्क नहीं रहता था। आज बच्चे परिवार और समाज का अभिन्न अंग है। बस या कार स्कूल में उन्हें छोड़ने और लाने का काम करती है। दैनिक पहनावा या वर्दी हर स्कूल में अनिवार्य है। टेलीविजन, फिल्में या पारिवारिक सैर सपाटे लगभग हर बच्चे की शिक्षा में एक दैनिक हस्तक्षेप है। हॉस्टल में रहने वाले बच्चे भी साल में कई बार घर जा सकते हैं, जैसे दिवाली, क्रिसमस या परिवार में शादी ब्याह। रेस्टोरेंट, होटल्स में रात भर खाना खाकर भला कौन बच्चा इस बात का पालन कर सकता है कि early to sleep and early to rise makes one healthy, wealthy and wise, या जल्दी सोना और जल्दी उठना हमें स्वस्थ, समृद्ध और बुद्धिमान बनाता है। कृष्ण हो या सुदामा, राजकुमार हो या रंक, पांडव हो या कौरव, इतिहास गवाह है कि कई साल तक, औसतन 10 से 12 साल, उन महत्वपूर्ण किशोर अवस्था के दौरान सीखने के लिए अपने पूरे अस्तित्व समर्पित थे।
हमारे शिक्षण संस्थान कभी भी शासन की सहायता पर निर्भर नहीं रहे। समाज के व्यक्ति ही उन्हें धन देते थे एवं ऐसा करके वे स्वयं को कृतार्थ मानते थे। शासन कभी भी शिक्षा प्रणाली अथवा संस्थानों में हस्तक्षेप नहीं करता था। शिक्षा क्षेत्र पूर्णतः स्वायत्त होता था। व्यक्तिगत शिक्षा केवल इन Gurukul ओं तक सीमित नहीं थी। सामूहिक शिक्षा ने भारत में ही जन्म लिया और इसके प्रमाण हैं हमारे विश्व प्रसिद्ध विश्वविद्यालय, जिनमें से कुछ हैं नालंदा, तक्षशिला, विक्रमशिला, सोमपुरा तथा Mumbai जैसे महानगरी में भी कान्हेरी। तो यह सब कहाँ अंतर्ध्यान और गायब हो गए? और हमारी आज की शिक्षा प्रणाली के लिए वास्तव में कौन जिम्मेदार है? एक Britisher के अलावा अन्य कोई नहीं। जरा इनको पहचानिए। चलिए हम बताते हैं। यह है Lord Macaulay और हमारी शिक्षा के मौजूदा स्वरूप के लिए ये ही जिम्मेदार हैं। 2 फरवरी 1835 यानी लगभग 180 साल पहले Lord Macaulay ने ब्रिटिश संसद में भारत से संबंधित एक प्रसिद्ध प्रस्तुति पेश की, जिसे मैकॉले मिनट्स के नाम से जाना जाता है। Lord Macaulay ने कहा था, मैं भारत में काफी घुमा हूं, दाएँ बाएँ इधर उधर मैंने यह देश छान मारा और मुझे एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं दिखाई दिया जो भिखारी हो, जो चोर हो। इस देश में मैंने इतनी धन दौलत देखी है, इतने ऊँचे चारित्रिक आदर्श और इतने गुणवान मनुष्य देखे हैं कि मैं नहीं समझता कि हम कभी भी इस देश को जीत पाएँगे, जबकि इसकी रीढ़ की हड्डी को नहीं तोड़ देते, जो इसकी आध्यात्मिक और सांस्कृतिक विरासत है। और इसलिए मैं यह प्रस्ताव रखता हूं कि हम इसकी पुरानी और पुरातन शिक्षा व्यवस्था, उसकी संस्कृति को बदल डालें, क्योंकि अगर भारतीय सोचने लग जाएँ कि जो भी विदेशी और अंग्रेजी है वह अच्छा है और उनकी अपनी चीजों से बेहतर है, तो वे अपने आत्मगौरव, आत्मसम्मान और अपनी ही संस्कृति को भुलाने लगेंगे और वैसे बन जाएँगे जैसा हम चाहते हैं, एक पूर्ण रूप से गुलाम भारत। मैकॉले ने अपनी शिक्षा पद्धति को भारत में प्रचलित कराया और पुरातन भारतीय ज्ञान की जानबूझकर उपेक्षा की, जिसकी वजह से भारतीय शिक्षा अपने अतीत से कट गई। इस बात पर गौर करें कि एक छोटा सा देश, साढ़े चार करोड़ जनसंख्या, दुनिया भर में फैले एक चौथाई इंसानों पर राज करता था। कहा जाता है कि ब्रिटिश साम्राज्य में सूर्यास्त ही नहीं होता था। घर बैठे राज करने के लिए दो प्रकार के बहुत सारे प्रशिक्षित लोग जरूरी थे। एक तो Munim या Clerk, जिनका काम टैक्स वसूली और जन जायदाद के रिकॉर्ड्स स्थापित, जांचना और नियंत्रित करना था।
दूसरे Sipahi जो ब्रिटिश आर्मी को शासन करने में मदद कर सके। दोनों स्तर के लोग केवल इस बात में प्रशिक्षण पाते थे कि जो हुक्म मिले उसकी तामील हो, यानी जो कहा जाए उसको निर्विवाद पूरा किया जाए और किसी भी प्रश्न का सवाल ही नहीं उठता। अंग्रेजों के सामने चुनौती थी कि कैसे भारतीयों को उस भाषा में पारंगत करें जिससे कि ये अंग्रेजों के पढ़े लिखे हिंदुस्तानी गुलाम की तरह कार्य कर सकें। इस कार्य को आगे बढ़ाया थॉमस बेबिंगटन मैकॉले ने। 1858 में Lord Macaulay द्वारा Indian Education Act बनाया गया। मैकॉले ने पूरी तरह से भारतीय शिक्षा व्यवस्था को खत्म करने और अंग्रेजी, जिसे हम मैकॉले शिक्षा व्यवस्था भी कहते हैं, शिक्षा व्यवस्था को लागू करने का प्रारूप तैयार किया। मैकॉले के शब्दों में, हमें एक हिंदुस्तानियों का ऐसा वर्ग तैयार करना है जो हम अंग्रेज शासकों एवं उन करोड़ों भारतीयों के बीच दुभाषिए का काम कर सकें जिन पर हम शासन करते हैं। हमें हिंदुस्तानियों का एक ऐसा वर्ग तैयार करना है जिनका रंग और रक्त भले ही भारतीय हो, लेकिन वह अपनी अभिरुचि, विचार, नैतिकता और बौद्धिकता में अंग्रेज हो। इसलिए उसने सबसे पहले गुरुकुलों को गैर कानूनी घोषित किया। जब Gurukul गैर कानूनी हो गए तो उनको मिलने वाली सहायता जो समाज की तरफ से होती थी वो भी गैर कानूनी हो गई। फिर संस्कृत को गैर कानूनी घोषित किया और इस देश के गुरुकुलों को घूम घूम कर खत्म किया। उनमें आग लगाई गई, उनमें पढ़ाने वाले गुरुओं को मारा पीटा गया, जेल में डाला गया। 1850 तक इस देश में सात लाख बत्तीस हजार Gurukul हुआ करते थे और उस समय इस देश में गांव थे सात लाख पचास हजार। मतलब हर गांव में औसतन एक Gurukul. और ये जो Gurukul होते थे वो सब के सब आज की भाषा में हायर लर्निंग इंस्टीट्यूट्स हुआ करते थे। उन सब में 18 विषय पढ़ाए जाते थे और ये Gurukul समाज के लोग मिलके चलाते थे, ना कि राजा महाराजा। और इन गुरुकुलों में शिक्षा निःशुल्क दी जाती थी। इस तरह से सारे गुरुकुलों को खत्म किया गया और फिर अंग्रेजी शिक्षा को कानूनी घोषित किया गया। फिर Calcutta में पहला कॉन्वेंट स्कूल खोला गया। उस समय इसे फ्री स्कूल कहा जाता था। इसी कानून के तहत भारत में Calcutta University बनाई गई, Bombay University बनाई गई, Madras University बनाई गई और ये तीनों गुलामी के जमाने के University आज भी इस देश में हैं। मैकॉले ने अपने पिता को एक चिट्ठी लिखी थी, बहुत मशहूर चिट्ठी है वो। उसमें वो लिखता है कि इन कॉन्वेंट स्कूलों में ऐसे बच्चे निकलेंगे जो देखने में तो भारतीय होंगे लेकिन दिमाग से अंग्रेज होंगे और इन्हें अपने देश के बारे में कुछ पता नहीं होगा, इनको अपनी संस्कृति के बारे में कुछ पता नहीं होगा, इनको अपनी परंपराओं के बारे में कुछ पता नहीं होगा, इनको अपने मुहावरे तक मालूम नहीं होंगे। जब ऐसे बच्चे होंगे इस देश में तो अंग्रेज भले ही चले जाएं, इस देश में अंग्रेजियत नहीं जाएगी। आपको पता होगा कि बड़ा जहाज भी एक छोटे से लंगर या एंकर द्वारा रोका जाता है। उसी प्रकार भारतीय दिमाग को कई पीढ़ियों तक कारावास में कैद रखा गया।
हमें स्वतंत्र हुए लगभग सत्तर साल हो चुके हैं, लेकिन अभी भी मानसिक स्तर पर हम बंदी हैं। सारी दुनिया में नए को लाने का आमंत्रण है। हम नए को स्वीकार करते हैं ऐसे जैसे कि पराजय हो। इसलिए 5000 वर्ष पुरानी संस्कृति 300 वर्ष पुरानी संस्कृतियों के सामने हाथ जोड़कर भीख मांगती है और हमें कोई शर्म भी महसूस नहीं होती है। भारत में हमारा चिंतन पुरातनवादी है, लेकिन हम एक बात भूल गए हैं कि यह जीवन का स्वभाव नहीं है। जीवन का विराट प्रवाह प्रतिपल परिवर्तनशील है, प्रगतिशील है। जीवन निरंतर नए प्रश्न खड़े करता है, नई समस्याएं लाता है, लेकिन हम उन प्रश्नों और समस्याओं के उत्तर और समाधान गीता और कुरान में ढूंढते हैं। इन ग्रंथों को कंठस्थ करके हम ज्ञानी तो हो जाते हैं, लेकिन हमारी एक भी समस्या का समाधान नहीं हुआ है। शिक्षण में नई क्रांति आ रही है और हम सबके लिए उनके बुनियादी सिद्धांतों को समझना आवश्यक है, जिन्हें हम अगले सत्र में आपके सम्मुख प्रस्तुत करेंगे। धन्यवाद।